तो दोस्तों स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। तो जैसा कि आपको पता है कि अभी मेरा घर बन रहा है, तो थोड़ा सा ना लोकेशन की थोड़ी दिक्कत है, बाहर गिट्टी वगैरह डल चुकी है, बालू वगैरह डल चुकी है, तो बाहर मैं वीडियो नहीं बना पा रहा हूँ। तो अभी इस रूम में आया हूँ। तो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि बहुत सारे लोगों के क्वेश्चन थे कि रात को हम लोग आटा सानते हैं ना, मतलब नॉलेज के लिए मैं बता देता हूँ कि रात को हम लोग आटा सानते हैं तो उसको अगर सुबह तक रख देंगे तो वो ख़राब हो जाता है, उसमें स्मेल आ जाती है, सड़ जाता है, पानी पूरी पूरी पची हो जाती है। तो इसका मैं सोल्यूशन बताने वाला हूँ। हम लोग जो है ना आटा रात को ही सानते हैं, लेकिन अगर आप लोग रात को आटा सानते हैं तो उसको कहाँ रखते हैं, मैटर ये करता है। जैसे कि मौसम कैसा है, बारिश हुई थी कि नहीं, आज गर्मी ज़्यादा थी कि गर्मी नहीं थी, ये सब डिपेंड करता है। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी थी, मान लो आज चालीस सेंटीग्रेड था तापमान, तो हम लोग का सीट वाला घर होता है, सीट वाला घर होता है तो वो बहुत ज़्यादा रूम गर्म हो जाता है, तो हम लोग रूम में नहीं रखते, उसके बाद बाहर रख देते हैं। मान लो यहाँ पर रख देंगे, कहीं पर भी रख देंगे, लेकिन खुले आसमान के नीचे, ये सब मैटर करता है। और बात करी जाए ठंडी की, तो ठंडी में रूम में रखते हैं, प्लस उसको ढाक के रखते हैं, ताकि ठंडी में आपको पता होगा कि आप लोग के घर में सब्जी वगैरह बनती है कुछ भी, तो ठंडी में जल्दी ख़राब नहीं होती है। लेकिन ठंडी में अगर आटा हल्का सा ख़राब नहीं होगा तो उसमें panipuri फूलने के चांस कम होंगे। जैसे जलेबी वाला आटा को मखीजा किया जाता है ना हल्का सा, वैसे ही सेम वैसे ही हल्का सा, लेकिन गर्मी में ना ज़्यादा हो जाता है, इसलिए वो चर चर करता है panipuri में जाने के बाद, तेल में जाने के बाद, उसके बाद वो फूलता नहीं है। सबसे बड़ा दिक्कत यही बात है। मैं आपको दिखाऊं तो देख सकते हैं कि हम लोग अभी लेई मिला रहे हैं और लेई की साइज़ क्या होती है और लेई का आटा देख सकते हैं आप लोग कितना टाइट है, आप लोग देख सकते हैं। अब इसमें क्या क्या करना है पूरा प्रोसेस मैं बताऊँगा, और इसको पन्नी में कैसे बांध के रखना है, कहाँ पर रखना है, वो भी मैं आगे आपको दिखा दूंगा। तो चलिए मैं आपको बताऊँ तो हम लोग जो लेई तोड़ते हैं उसमें तेल मिलाते हैं। सबसे पहले देख सकते हो आप लोग, मेरी मम्मी तेल लगा रही है इसमें, और तेल रगड़ रगड़ के लगाना है ताकि तेल अच्छा से ऑब्जर्व कर ले। अगर तेल अच्छा से नहीं लगेगा तो वो आटा ख़राब होने का चांस और बढ़ जाता है। आप लोग तेल लगाते हो कि नहीं एक दूसरे के लेई में, नहीं पता तो। और उसके बाद देख सकते हैं अब पन्नी में इसको भर के रखना है, पन्नी में पूरा गांठ बांध के रखना है ताकि उसमें हवा अंदर ना जाए। हवा अंदर जाएगी तो वो आटा सूख जा सकता है अंदर से, जो कि और दिक्कत होगा। अब बात आती है इसको बाहर रखना है कि अंदर रखना है। मैं आपको बाहर का मौसम दिखाऊं तो आज ना हल्की सी बारिश हुई थी, जिसके चक्कर में पूरा मौसम जो है हल्का सा ठंडा है, खुशनुमा है, इसीलिए हम लोग आज लेई को अंदर रखे हैं, वरना हम लोग नहीं तो वरना लेई को ना हम लोग आसमान के नीचे रख देते हैं, खुले आसमान के नीचे, ताकि उसमें ओस पड़ती रहे और कोई भी दिक्कत उसमें ना हो। तो चलिए अब सुबह हो चुकी है, मैं बता रहा हूँ अब कि क्या क्या करना है। सबसे पहले लेई की पन्नी को खोल के उसमें आटा लगाना है। जैसे देख सकते हो आटा इसमें लग चुका है, और लेई देखिए, लेई एकदम भी नहीं फट रही है क्योंकि पन्नी को टाइट बांधा गया था, और जैसा आटा शाम को था वैसा ही आटा सुबह भी है, आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें कोई बड़ी दिक्कत नहीं होने वाली। तो आप लोग देखिए अब बेलने का प्रोसेस देखिए, बेलने के बाद उसको रखने का प्रोसेस देखिए कैसे रखा जाता है, एक के बाद एक करके रखा जाता है। और मैं मिनिमम टेम्परेचर बताऊंगा कितने टेम्परेचर में आपको आटा रखना चाहिए, तो अराउंड तीस टेम्परेचर होना चाहिए। तीस टेम्परेचर में आपका आटा ख़राब नहीं होने वाला। जैसे कि अभी भी बहुत ज़्यादा गर्मी है तो दिन में हम लोग आटा सानते नहीं हैं, रात को सानते हैं तो रात में ना थोड़ा सा टेम्परेचर कम हो जाता है, ठंडा हो जाता है। लेकिन गर्मी के समय में रूम में हम लोग रखते ही नहीं है। गर्मी के समय में हम लोग को और जल्दी उठना पड़ता है, मतलब नौ बजे आटा सानेंगे, दस बजे सानेंगे रात को आटा, और सुबह तकरीबन चार बजे के आसपास या साढ़े तीन बजे के आसपास ही उठना पड़ता है।
क्योंकि गर्मी रहती है, आटा ख़राब हो जाएगा और उसके बाद अगर तलेंगे तो नहीं फूलने वाला, ठीक है। और ठंडी में हम लोग देर में भी उठ जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, देर में उठने के बाद हम लोग उसको बेल लेते हैं और एक दो घंटे छोड़ भी देते हैं बेलने के बाद ठंडी में। लेकिन गर्मी में दस मिनट भी छोड़ देंगे तो बहुत है, क्योंकि गर्मी रहती है भाई। तो ये सब छोटी छोटी बातें अगर आप ध्यान नहीं दोगे तो आपकी panipuri नहीं फूलने वाली। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई। तो I hope दोस्तों ये वीडियो अब में आपको कुछ नॉलेज मिला होगा, कुछ समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता है एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय।